को या अ को या अ को जबेगा गुद मॉर्निंग स्टुदेंन्स वैल्गें टो एकांट अटिर्ट क्रास्स्टॉटर्ट्वार्ट टुडए वी इन टोड़ वी वी हांगा टोड़ को फूपलीत हो गाया है हमारा सिलेबर्स प्रस्ट नमका कितने हैं ? चैप्टर एक्टर से स्टार्ट करते हैं, तो रिवीजन में फिर से फिरसे फ़स्ट लेशन से स्टार्ट करें हैं, हमाहा है फास्ट संसृ ऊश्ट लेस्ट माइरे सी करता हैं हमार स्पलme обाउषचिन था जीन होती है तरह से साओधी की होती है तो जैसे थे स्मॉल खेस्टिर है स्मॉल खेमिली क्या होती है तो small family में क्या होता है? parents होते है एंप एण उसके child होते है parents एंप एण के child फास इतने ही लिद ही होते है जो small family होती है जिसमें ghostly हने पापा इण उसके बच्चे brother और sister फास इतने ही होते है तो वो जाधा से जाधा be & चार बरसन ही होते है otherwise जो second family है वीग फैमिली तो वीग फैमिली तो वीग फैमिली तो उस फैमिली में क्या होता है स्मॉल फैमिली में सिर्फ पैरेंट्स और उसके बाद चिल्डर्न होते हैं ओके पैरेंट्स और चाइब Second family, big family तो big family में क्या-क्या होता है तो big family में सारे big family मतलब joint family सारे सब साथ में रहते हैं वैसी वाली family तो big family में होते है grandparents मतलब दादा-दादी uncle andy, mommi papa फिर उसके cousins और वो चाइब तो पहुंँ छारे लोग हो जाते हैं तो जैसे grandparents है दादा रादी, अंकल आंडी, हमी पापा, दैन उसके बच्चे, चाई, तो वो थोड़ी बड़ी फैमिली हो जाती है, तो गिक फैमिली होती है, और उससे ही जॉइन फैमिली कहते है, अभी है सिंगल पैरेंट फैमिली, सिंगल पैरेंट, तो कभी कभी क्या होता है कि तो तो दोनों मेंसे single नेंग ही दोड़ इस ही दोनों होते हैं वसमें ऐसी situation आ सकती है, कि तब ममी की देथ होगी होती है. Otherwise पापा की देथ होगी है, तो दूनों में से कोई एक ही होता है. या तो ममी होती है, या तो पापा रह जाते है, तो उस time, तो जो होता है में तब दूरों में से एक ही है'. तो उस फैमिली को कहते है single parents family जिस फैमिली में जिस फैमिली में सिर्फ मम्मी आपपा दुनों में से कोई एक ही होता है तो वो family होती है single parents family ओके तो ये three men चीजे हैं इस lesson में की family क्या होती है किस style की family होती है तो यह आप है थोड़े से question answer जोते हैं मेरिफिक कर देती हूं कि आपर first question है what is a family first question में आपको यहाँ पर दिखी दे रहे हूं अगर आपने नहीं लिखाड है आगे का कुछ भी तो अभी आप दिख सकते हूं ओके first है what is a family what is a family तो यहाँ पर simple साय ना यहाँ पर small word यूज किया है और single यूज किया है यहाँ पर question में what is a family तो यहाँ पर आपको simple सी family के बार में रिखना है कि यहाँ पर ऐसा नहीं what is a small family या what is a single parents family यहाँ पर what is a big family या joint family या ऐसा नहीं पूचल यहाँ पर simple सा क्या रिखना है what is a family यहाँ पर सी यहाँ में answer रिखना है यहाँ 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 लीजितुगेदर, ही तोगेद़, लीजितुगेदरी तोगेदरी उड़ अद सिम्पल Farm वीए टूल्सागी अगर आप यहां पे होते ना, तो मैंने सब को दाम करा दिया होता है यह आंसर, कि कोई ऐसा है ही नहीं, कि किसी को ना आए यह आंसर, मैं one by one सब को खड़ा करके लिए दूलाती रहती हूँ, जब भी मैं रेशन कराती हूँ, तब भी मैं यही चीज करती हूँ, और जब मैं र इक बीसान कराती हूँ, तब भी यही चीज करती हूँ, कि और एक भी स्टूरंट चूपना नहीं चाहिए, कि को ऐसा चूपके बैटा रहा है, कि मैं मुझे खड़ाना करने है, ना, आप लोग ऐसा करते हो, कि कुछ ना तो बाहर मैं करते हूँ, तो मैं मेरा लिखना बाक् सब्सक्राइब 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 प्राप जान नहीं हो तो फुछ नहीं, पैरंसे कुछ लेना है, okay? तो यहाँ पे यह सिंपल से आंसर है. तो यहाँ पे सिंपल सांसर है, फैमिली इपेंश, father, mother and that's not living. तोगेदर जिस गर्फेर्ट. यहाँ पे साइटें नमर, what is a, what is a big family? यहां फिर जॉइन्ट फेम!" भी ऑ सकता है..्या आपको भीख की जगर जॉइन्ट फेम्ली भी आ सकता है तो भी फेमिलि एप में बस यहां ए सेम का सेम आएगा बट तोड़ा सा Сер Ken Гo फेमिली इना है ? इंडिज ग्रांट पेरेंट्स यहां पर ग्रांट पेरेंट्स आप लिक्तों कि नतुच्या होगा आपको ग्रांट फादर ग्रांट मदर गुरुबाण लिक्ने की सलब नहीं पड़े यहां पर आपको लिक्ते नहीं ग्रांट पेरेंट्स मतब दार आठी दूनों आजाए दे ग्रांटपेरेंट्स पादर मदर पादर मुदर अंकल अंकल आण एंड जिल्डरान चिल्डरान एक लिव तूगहर। एक लिव तूगहर। एक मँआव और विव गडेहर। एक मजटो इस ओंटूझ। लिव विव टूगहर। जई प्नासर सBen खिव बिव तूगहर। जो चीज आप समझ के करोगे ना आपको आपके प्रॉपर माइंड में फिट हो जाएगी। उसके लिए आपको किसी को कुछ नहीं की सदर नहीं पढ़ी। बढ़ यार जहां पर आप समझोगे नहीं ना यहीं कुछ भी नहीं। स्माल फैमिले क्या होती है तो फैमिलियी ऐसी है कर देशते दो समझगे तो लोंड़ की का राध है baram भी आणिवार है तो यहांने का देशारे यहां पाध मिलिकते हैं एमकल अंटीcial healthy and sis चल्राइंस आप मेंदी हैं तो फिर कभी कभी क्या हो जाता है उपर का नीचे नीचे का उपर, आप क्वेस्चन ही नहीं समझते होगी, क्वेस्चन में क्या पूछा है, तो बहुत सारी मिस्टेक कर देते हैं, अभी यहां पे सिफ फैमिली है, तो फैमिली के फादर, मजर और इंटर चिप्रन आईगा, यहां पे मिस्टेन है बोटी को पीक फैमिली, यहां पे पीक फैमिली के बारे में पूछा, तो पीक फैमिली क्या होती है, तो फैमिली एक पिछ ग्रांट पैरेंट्स, ग्रांट पैरेंट्स का दब दादा दादी दूनों आ जाएगे, ग्रांट पैरेंट्स, फादर, मजर और उंगर्ज आंट एंडर चिट्रन लीव तोगेधर इस पॉल बीग फैमिली तो वो बीग फैमिली हो जाए तो यहां में यह चीज़े आपको बहुत अच्छे से दियां में रखके करनी है मैंने यहां पर इस चत्रन में आपको फैमिली प्रीवी प्रो कराया था तो वो भी आपको अच्छे से करना है रैक्स राम लिखते है तभी फैमिली में उनने क्या चीज़ा और भी सिख़े थी कि फैमिली में जो भी होता है जाए बच्चे है बच्चे सीमिरर होते है अपने पैरेंट से तो आप बच्चों का या तो face, उसकी eyes, या hair, boys या कुछ ना कुछ अपने parents से मिलता है, match होता है, उसमें कोई भी ऐसा होता ही नहीं कि जहां पे कोई बच्चा ऐसा होगी, अपने family में से किसे जैसा दिखता है नहीं है, वो या तो parents, तादा दादी जैसा लगता है, या नहीं जैसे इस चैप्टर में बहुत सारे विस्टन थे कि लावडेस्ट वोइस्टीस का है वो जिस में दर्थी विश्टन अब करते हैं कि यहाँ पर एक और चीज थी कि फैमिली में सिमिलारीटीस जो होती है सिमिलारीटीस जैसे मैंने पताया कि पैरेंट्स से आपका फुस्टन थे मैच होता है या फेस मैच होता है या आइस मैच होती है या है तो वो सिमिलारीटी में एक ट्विन्स होते है तविएन्स बच्चे जो होते हैं टूनों इसे कौन है पता ही नहीं चलता है वहीं हैं कि शह CB कॉन हैं थे पन चाना प्रिक हो центр हैं बट कुन हम एन वह यां चलता है टौनों सेम छंप आप्र सविल यहां ग्रपस कर सकते हैं कि हमकी थापन एक Спस्का है या बर्फार। आप सकते हैं, who is the tallest, tallest तापकी फैमिली में कौन tallest है, कौन बड़ा है, tallest मतलब height wise, okay, बड़ा मतलब वो तो आपकी द्यानाजी होगे, तो कोई बड़े होगे, पड़ यहाँ पर question के है, who is tallest, tallest मतलब किसकी height आपके जादा है, तो मैं यहाँ पर लिखती हूँ, आपको फूर पर देने, who is, who is your tallest, okay, who is tallest, तो आपके यहाँ पर देख सकते, आपके फादार हो, तादाजी की भी height दादा हो सकते है, तादी की हो सकते है, कुछों tallest है, उनका नाम लिखना है, okay, यहाँ फीट फादार मतलब एसा रिखेर, फिर, who is the tallest, sortest, sortest कौन आपके हूँ है, second है, who is, who is the sortest, okay, तो यह जो question है, okay, अपको यह उपरे बाद, पर देखने नहीं जाना है, कि उपरे बाल्ड में कौन tallest है, कौन sortest है, यह जो question answer है, about your family है, कौन से, about your family, आपके फैमिली के बारे में क्वेस्चन आंसर है, तो आप लोग के यही कते हैं वीडियो देखते नहीं हो, और फिर यूटूब पे सर्च करने जाओंगे कि दुनिया में मैंने क्वेस्चन तुछा हूँ, विस्ट टॉलेस्ट, विस्ट टॉलेस्ट, तो आप लोग क्या चुसज़ा पहले को चयए हूँ, तो चिज़ा नहीं ही है यहां पैं अरहे चैटर क्या है, नहीं ए FAMILY में ये जो सारे question है वो अपने family के रिए डेटेट है, आपकी family में कौन tallest है, कौन shortest है, shortest में जिसकी height सबसे कब हो, तो आपके गर में तो छोटा बच्चा है, तो वो सबसे shortest होगा, तो आपकी brother और sister को आपको दिखेना है, okay? देखो यहां पर बहुत लोगनिस्टिक करता है, एल्डेस्ट मतलब यंगर, बड़ा, गर्में, फैमिली में एज़ वाइस, कि दागाजी की उमन जादा होगी, तो बड़े ही होगे, फिर फोई यंगेस्ट, यंगेस्ट बड़ा आता है नो तो आप लोगों वैसे सुकता है क यंगेस्ट मतलब बड़ा, और यंगेस्ट मतलब यंग, एल्डेस्ट मतलब गुड़ा, यंगेस्ट यंगेस्ट यंग, जवाल कौन, ओके, वो चीज़े आपको ध्यान में रहने है, एल्डेस्ट एंड यंगेस्ट, तो आप लोगों ने यंगेस्ट में बहुत सारे, आपसे चुटा आपका फ्रीशर कोई प्रिजर और सिस्टर होगा तो प्रेद्ध से यहिस्ट का मतलब होता है कि जबान कौन है एंड इल्डेश्ट का मतलब होता है की भूड़ा कॉट? मैंने यह चीज, eldest मतलब कौन गर में बड़ा है, बड़ा यहां पे अभी हाइट नहीं देखने है, eldest मतलब आपके गर में कौन सबसे की जाधा हम्र है, वो, age की जाधा है, वो, तो या दादाजी हो सकते हैं, तो दादाजी का नाम लिट देना है, या उनका grandfather, ऐसा लिट देना और eldest, youngest पूछाता है, तो आपके गर में अगर आप सबसे छोटे हों, तो आपको अपना खुछ लिखना है कि myself, otherwise आपके brother और sister को आपसे भी छोटा है, तो आपको लिखना है, वो, तो यहां पे मैं three number लिख रही हूँ, who is, who is the eldest, okay, first chapter में अपके टॉछ लिखना है, तो आपके रही है और लिखना है, तो आपके लिखना है, तो आपके लिखना है, और eldest, okay, and next day, youngest, who is, इसको नमबर, वो इस दक चमेश्ट? वके उस, टमफी, यह बड़ा गट है और चोटा गट है, यह बड़ा गट है यह पोर पट चमेश्ट? यह बड़ा, फिस समय के वकेश्ट? 6. Who is heaviest? 5. Who is the heaviest? H-E-A-V-I-T-S-T T-E-S-T heaviest Okay? heaviest मतब इसका बदन जाड़ा है 6. Who is the lightest? F-I-G-H G-H-T-E-S-T Lightest Okay? चल्द यहाँ परें यह चीज़े मैं आपको समझा देते हुआ हमें एक फॉर्प समारा प्रेस्टन है Who is tallis? Tallis मतब जिसकी height जादा है 4 उसका नाम लिखना है तो आपके grandparent डादा आ सकते है या गर रजाते है पापा तो आपको यहाँ में father लिखना है या आपके grand father यह answer में अभी आपको नहीं बढ़ाने वाली हूँ यह division चल रहा है मैं answer बोल हूँगी बोल रहे हैं तो मैं आपको वो आपको लिखना है फूर्पूर तो नाइस्टे Who is the sortis? Sortis मतब जिसकी height कम है वो जिसकी height कम है वो तो जिसकी height कम है तो वो आपके दर में तो छोटा सा पेवी होगा आपके brother और sister तो आपको लिखना ब्रदर या sister या धरवाइस आप सबसे छोटे हो और आपकी height कम है तो आपको लिखना है myself अगर आप सबसे छोटे है तो आपको लिखना है myself अगर वाइस आपके brother और sister जो है उनका हो लिखना है फेज यहाँ पे 5 नबर है who is the heaviest heaviest मतब बजन जिसका जाथा है heavy and light light मतब जिसका weight कम हो heaviest मतब जिसका weight जाथा हो who is the heaviest का आपके गर में जो भी जिसके आभी weight सबसे जाथा है तो father हो सकते mother हो सकते या grandfather या grandmother जिसका भी weight जाथा हो वो यहाँ पे आपको निख देना है विल्रास्ट सीज समरे who is the lightest who is the lightest किसकी है किसका weight कम है किसका weight कम है तो आप सबसे छोटे होगे तो आपका weight कमी होगा सबसे है ना parents से तो आपका कमी होगा and then आप तो वो आपके गर में कोई family member है छोटा बचा है तो उसका weight यहाँ होगा lightest कम weight होगा नामका भी तो यह सबसे यह question जोए उसके answer आपको फूल अपने आप पेल करने है यह अभी revision start हो रहा है यह अल्रेदी हमने सारी चीज़े कर ली है तो वो फेल से मैं answer नहीं बर रही हूँ आपको फूल पेल करने है मैंने सारी चीज़े आपको explain कर दी है तो वो फूल आप पेल कर सकते है यहाँ पे दो question मैंने लिती है What is a family and what is a big family तो दोनों family में difference क्या होता है तो families होती है उसमें parents and their children होते बता father, mother and children big family होती है तो grandparents, father, mother, uncle, aunt and their children होते single parents family होती है single parents family है तो उसमें क्या होता है कि सिर्फ parents, दोनों parents नहीं होते है फिर आप यहाँ भी यह सकते के दादा, दादी हो तो सको तो फिर फिर से तीक family हो जाएगे बट जहाँ पे जैसे अभी सिपीज में जैसे हम ही है तो हम लोग सिर्फ यहाँ पे तीन लोग ही रहते हैं ना और जर्बा एक मता मुणी पापा एंड टिल्रें तो यह हमारे small family है कि उसमें से भी एक गम हो गया तो वो single parents हो जाएगे तो वो तीनो family types कितने types की है small family, big family and single parents family फिर हमारे families में बहुत सारे similarities होती है तो वो चैसे सारी चीज़े जैसे twins होते हैं उसके बारे मैंने आपको बताया फिर family में येको question answer है वो according to our family है तो family के बेश्टे आपको question answer लिखने है तो ये हमारा मैं आज जहीं पर start कर रहे हूं और थोड़ी सी feeling the blinds और और वो सब है वो मैं आपको next period में continue कर रहे हूं तो ये चैस्टर में यहीं पर start कर रहे हूं Thank you so much कर रहे हूं